दोस्तों वैसे तो माइकल जेक्सन एक ऐसे शक्सियत हैं जिसे किसी पहचान की जरूरत नहीं है इनके बारे में शायद ही कोई होगा जो नहीं जानता होगा दुन्या में पॉप म्यूजिक को एक नए मुकाम पर पहुचाने वाले जेक्सन विश्व के एक प्रसिद्व पूर बातों के बारे में दोस्तों माइकल जेक्सन 29 अगस्त 1958 में शिकागो के पास एक टाउन में अपने माता पिता के सबसे चोटी संतान के रूप में पैदा हुए थे उनकी मा का नाम कैथरीन ता वो भी म्यूजिक के काफी शौखीन थी और बच्चों को अक्सर म्यूज पी बढ़ने लगी थी माइकल जेक्सन और उनके पिता की रिष्टे शुरू से बेहत खराब थे एक इंटर्व्यू में जेक्सन ने अपने पिता के हिंसक सुभाव का जिक्र करते हुए बताया था कि उनके पिता उनके भाईयों और उनको पैसे कमाने की एक मशीन समझते है इसके साथ ही उन्होंने कभी अपने बच्पन नहीं जीने की भी बात कही थी वे बच्पन में घर पर करीब तीन गंटे तक ट्यूशन टीचर से पढ़ाई करते थे इसके बाद स्टूडियों में घंटों रिकार्डिंग करते थे और फिर ठक कर सो जाते थे एवं बच्पन होने का ऐसास दिलवाते थे वहीं बच्पन में माइकल जैक्सन अपने पिता से इस कदर डरते थे कि बीमार हो जाते थे वहीं कुछ रिपोर्ट्स मताबिक फरतमान में माइकल की स्टाइल स्टेटमेंट बन चुकी है उनके हैट और चेहरे पर बाल रखने की वज़ए भी पिता ही थे दरसल अपने पिता की बाते सुनने के बाद जैक्सन काफी कॉंपलेक्स फिल करते थे यहां तक भी वे लोगों से नजर मिला कर बात नहीं करते थे और इसी वज़ए से हैट लगाते थे और चेहरे पर बाल रखते थे हलांकी जैक्सन ने अपने सफलता का इसली से शादी कर ली हलाएं कि उनकी यह शादी ज्यादा दिनों तक नहीं चल सकी 18 जून 1996 में दोनों ने एक दूसरे से तलाग भी ले लिया इसके कुछ दिनों बाद ही माइकल अपनी नर्स डेवी रो के साथ शादी के बंधन में बंद गया शादी के बाद दोनों को प्रि माइकल के पास ही रहे माइकल ने महस पात साल के उम्र सही अपनी अदबुत सिंगिंग टैलेंट को दिखा कर लोगों को आश्यरे चकित कर दिया था उन्होंने अपने पिता जोसेफ की डायरेक्शन में अपनी बड़े भाईयों के साथ जैक्सन प्रदर्स बैंड से के डांसिंग और सेंगिंगी प्रतिबा को देखते हुए कम उम्र में ही साइन कर दिया था 1906 में जैक्सन के बैंड का नाम बदलकर जैक्सन फाइब कर दिया गया था माइकल जैक्सन एक एपिक रिकॉर्ड से जुड़े गया और अपने ग्रूप का नाम बदलकर जैक्सन कर दिया इस दोरान उन्होंने शेक यूर बाडी और इंजॉई यूरसेल्व जैसे हीट पॉप गाने गाकर सफलता के एक नए आयाम रचे साल 1989 में माइकल जैक्सन ने अपना पहला सोलो एलबम आफ दा वाल निकाला इस एलबम में रॉक विथ यू, डॉन्ट इस्टॉप और तिल यू गेट इनफ जैसे सूपर हिट पॉप गाने शामिल थे ये एलबम भी लोगों द्वारा काफी पसंद किया गया इस एलबम की करीब साथ मिलियन कॉपी मार की थी, जैक्टन के काम्यावी का सिलसिला लगातार बरकरार था और उन्होंने इसके तीन साल बाद साल 1982 में अपना दूसरा सोलो एलबम थ्रिलर रिलिस किया, इस एलबम में बेट इट और बिली जीन जैसे सूपर हिट पॉप सौंग्स ने उन्हें दुनिया के सबसे मैन दा मिरर जैसे सूपर हिट पॉप सौंग्स से आसेम सफलता हासिल की, माइकल जैक्सन ने साल 1990 में अपना चौथा एलबम डेंजरस बनाया, इस एलबम ने भी काफी प्रसिद्धी हासिल की, इसके करीब 20 मिलियन कॉपी बाजार में बिकी, दोस्तों माइकल जैक्सन के थ लिए 4 प्लेटिनम सर्टिफिकेट बिले जब कि उनके थ्रिलर एरबम को 20 प्लेटिनम से सर्टिफाइड किया गया था, माइकल जैक्सन को अब तक के सबसे ज़्यादा आवर्ड्स मिले हैं, इसके अलावा उन्होंने अपने नाम पर 23 गिनीज वर्ड रिकॉर्ड्स भी दर तरह दुनिया में पॉप म्यूजिक को एक मुकाम पर पहुचाने वाले माइकल जैक्सन हमेशा के लिए दुनिया छोड़कर चले गए, उनकी मौत पर दुनिया में सननाटा च्छा गया था, तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, अगर आपको वीडियो हमारी पसंद करके बिल आइकन को भी जरूर प्रिस कर लीजिएगा